Hello student, welcome to my YouTube channel excellent success group. तो आज हम डिस्कस करेंगे क्लास 9 में चैप्टर 1 की एक्सरसाइज 1.6 को। तो क्वेश्चन नंबर 1 का फर्स्ट पार्ट हमें कुछ इस तरीके से दे रखा है, 64 की पावर 1/2 इसे हमें सॉल्व करना है। ठीक है, तो इसको सॉल्व करने का तरीका देखो क्या होगा। सबसे पहले हमें 64 के करने हैं फैक्टर। डिवाइड दिया 32, डिवाइड दिया 16, 2 का डिवाइड दिया 8, 2 का डिवाइड दिया 4, 2 का डिवाइड दिया 2 और 2 का डिवाइड दिया 1। हमें देखना है इसकी पावर में फ्रैक्शन में कितना है, 1 2 है, तो 2 2 का पेयर बनाना है। 2 का पेयर बना, 2 का पेयर बना, 2 का पेयर बना। इन दोनों में से बाहर कितना आएगा 2, इन दोनों में से बाहर कितना आएगा 2, इन दोनों में से बाहर कितना आएगा 2। मैंने 2 2 का पेयर बनाया इसलिए पावर क्या लगा दी 2। कितना है 2 2 ज़ा 4, 4 2 ज़ा 8, यानी 8 की पावर 2। तो 64 की जगह मैं क्या लिखूँगा 8 की पावर 2, क्योंकि 8 को 8 से मल्टीप्लाई करने में वापस कितना आएगा 64। 2 ऊपर है 2 नीचे है, 2 से 2 कैंसिल हुआ, मेरा कितना आंसर आ गया 8। ठीक है, ये मेरा हुआ फर्स्ट पार्ट। सेकंड पार्ट, 32 की पावर 1 अपॉन में 5। ठीक है, 32 के करेंगे हम फैक्टर, 16 2 ज़ा 32, 2 8 ज़ा 16, 2 4 ज़ा 8, 2 2 ज़ा 4, 2 1 ज़ा 2। नीचे कितना है 5, तो पेयर बनेंगे 5 का, 1 2 3 4 5। अगर पेयर मैंने 5 का बनाया तो पावर कितनी लगानी है 5। तो 32 की जगह मैं लगा दूंगा 2 की पावर 5। बाहर कितना दे रखा है 1/5, अंदर 5 है बाहर 5 है, 5 से 5 कैंसिल हुआ, आंसर कितना आ गया मेरा 2। ठीक है, इसके बाद डिस्कस करते हैं इसका तीसरा पार्ट। वो हमें दे रखा है 125 की पावर 1/3। इसके फैक्टर किए, 5 का डिवाइड दिया 25, 5 का डिवाइड दिया 5, 5 का डिवाइड दिया 1, पावर नीचे कितनी है 3, तो पेयर कितने का बनेगा 3 का। 3 का पेयर है तो पावर कितनी आएगी 3। इसकी जगह मैं क्या लिखूँगा 5 की पावर 3, बाहर कितना है 1/3, तो 3 से 3 कैंसिल हुआ, कितना आंसर आया मेरा 5 निकल के आ गया। तो ये मेरा क्वेश्चन नंबर 1 यहाँ पे कंप्लीट होता है। ठीक है, अब हम इसका क्वेश्चन नंबर 2 डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 2 में देखो क्या बोल रखा है हमें। क्वेश्चन नंबर 2 में बोला गया है इसके फर्स्ट पार्ट में 9 की पावर 3/2। ठीक है, तरीका हमारा अभी भी वही होगा। 9 दे रखा है, 9 के क्या करना है फैक्टर, 3 3 ज़ा 9, 3 1 ज़ा 3, नीचे कितना है 2, तो पेयर बनेगा 2 का। 2 का पेयर बना इसलिए पावर कितनी आई 2, तो 9 की जगह लिखेंगे 3 की पावर 2 और बाहर कितना दे रखा है 3/2, 2 से 2 कैंसिल हुआ। अब 3 की पावर 3 है, इसका मतलब है 3 को 3 से 3 बार मल्टीप्लाई करना है। 3 3 ज़ा 9, 9 3 ज़ा 27। ये मेरा फर्स्ट पार्ट हो गया। सेकंड पार्ट, 32 की पावर 2/5। फिर हम 32 के फैक्टर करेंगे, 2 का डिवाइड दिया, फिर इसमें 2 का डिवाइड दिया, 2 4 ज़ा 8, 2 2 ज़ा 4, 2 1 ज़ा 2। तो नीचे कितना है 5, पेयर कितने बनेगा 5 का, 1 2 3 4 5, 2 की पावर 5, अंदर लिख दिया 2 की पावर 5, बाहर क्या दे रखा है 2 की पावर 2, हाँ मतलब 32 की पावर 2 अपॉन में 5, 5 से 5 कैंसिल हुआ, 2 की पावर 2, इसका मतलब क्या है 2 को 2 से 2 बार मल्टीप्लाई करना है, 2 2 ज़ा 4 हो गया मेरा, ठीक है। तीसरा पार्ट 16 की पावर 3/4, 16 की मैं यहाँ फैक्टर करता हूँ, 2 8 ज़ा 16, 2 4 ज़ा 8, 2 2 ज़ा 4, 2 1 ज़ा 2, ठीक है। नीचे कितना है 4, तो पेयर कितने का बनेगा 4 का, 2 की पावर 4, बाहर कितना दे रखा है 3 अपॉन में 4, 4 से 4 कैंसिल हुआ, 2 की पावर 3, इसका मतलब इसको 3 बार मल्टीप्लाई करना है, 2 2 ज़ा 4, 4 2 ज़ा 8, ये मेरा तीसरा पार्ट हो गया, ठीक है। अब इसका चौथा पार्ट, चौथा दे रखा मुझे 125 इनवर्स 1 अपॉन में 3। जब भी पावर इनवर्स में आ रही हो, इनवर्स का मतलब नेगेटिव में आ रही हो, तो इसको उल्टा कर दो, उल्टा कर देने से पावर क्या हो जाती है पॉजिटिव। तो मैंने इसको रिवर्स कर दिया, कितना हो गया 125, जो पावर पहले नेगेटिव थी अब किसकी होगी पॉजिटिव की, 1/3। अब 125 के फैक्टर करेंगे, इसमें डिवाइड दिया 25, 5 का डिवाइड दिया, 1 का डिवाइड दिया। अब पावर नीचे 3 है तो पेयर बनेगा 3 का, यानी 5 की पावर 3, 5 की पावर 3, और बाहर कितना है 1/3, 3 से 3 कट गया, कितना आंसर आया मेरा 1/5, ठीक है। और इसी के साथ मेरा क्वेश्चन नंबर 2 यहाँ पे कंप्लीट होता है, ठीक है। तो अब हम डिस्कस करेंगे इसका क्वेश्चन नंबर 3 को। तो क्वेश्चन नंबर 3 हमें दे रखा है का फर्स्ट पार्ट, 2 की पावर 2/3 डॉट 2 की पावर 1/5। अगर दोनों नंबर सेम हो यानी कि बेस सेम हो तो पावर जुड़ जाती है, ठीक है। तो यानी कि बेस सेम है तो पावर होगी जुड़ेगी, 2/3 प्लस में 1 अपॉन में 5। अब नीचे कितना है 3 और 5, दोनों का लेंगे एलसीएम, सॉरी 3 और 5 है, 3 1 ज़ा 3 5, 5 1 ज़ा 5, दोनों को मल्टीप्लाई किया, कितना आया 15। थोड़ा बड़ा बना लेता हूँ मैं, दोनों का एलसीएम लेने पे आया 15, तो यहाँ लिखा मैंने 15। दो डिवाइड के डब्बे बनाए, दोनों में रखा 15। नीचे वाला जो नंबर है 3, इसका डिवाइड दिया, 3 5 ज़ा 15, कितना आंसर आया 5। इसे मल्टीप्लाई कर देना ऊपर वाले नंबर से, यानी कि 2 से। फिर 5 का डिवाइड दिया, 5 3 ज़ा 15, कितना आंसर आया 3। मल्टीप्लाई कर देना 1 से, 5 2 ज़ा 10, 3 1 ज़ा 3, 15 का 15। 10 में 3 को ऐड किया, कितना आया 13, और नीचे कितना है 15। तो ये मेरा आंसर यहाँ पे कंप्लीट हो गया। ठीक है, इसका तीसरे का फर्स्ट पार्ट था। सेकंड पार्ट, 3 की पावर 3 और इस पूरे की पावर 7। ठीक है, तो जो 7 है मैंने 1 की पावर को अलग कर दिया, 3 की पावर 3 की पावर पहले 3 फिर उसकी पावर 7 अलग कर दिया। 1 को 7 बार मल्टीप्लाई करेंगे 1 ही आएगा। 7 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे 7 3 ज़ा 21। ठीक है, अब 21 बार तो उसको मल्टीप्लाई करना पॉसिबल नहीं है, इस वजह से इसको मैंने यहीं पे यहीं छोड़ दिया। ठीक है, अब डिस्कस करते हैं इसका तीसरा पार्ट। तीसरे पार्ट में दे रखा है 11 की पावर 1/2 एंड 11 की पावर 1/4। जैसे बेस सेम होता है और मल्टीप्लाई का साइन हो तो पावर जुड़ गई थी, बेस सेम हो और डिवाइड में हो तो पावर क्या होगी, माइनस होगी, यानी कि 1/2 में से माइनस कर देंगे 1/4। जैसे मैंने एलसीएम लेके उनको प्लस किया था वैसे ही एलसीएम लेके इसे माइनस करेंगे 2 और 4 को। 2 1 ज़ा 2, 2 2 ज़ा 4, 2 1 ज़ा 2, 2 को 2 से मल्टीप्लाई किया कितना है 4, तो यहाँ लिखा मैंने 4। दो डिवाइड के डब्बे बनाए, दोनों में क्या रखा मैंने ये वाला 4, नीचे कितना है 2, 2 का डिवाइड दिया, कितना आंसर आया 2। इस जो आंसर आया उसे मल्टीप्लाई कर देना ऊपर वाले से, नीचे वाले से डिवाइड, जो आंसर है उसे ऊपर वाले से मल्टीप्लाई। 4 का डिवाइड दिया, 4 1 ज़ा 4, कितना आया 1, मल्टीप्लाई कर देंगे ऊपर वाले से, कितना है 1, तो 2 1 ज़ा 2, 1 1 ज़ा 1, कितना है 2 में से 1 गया 1, नीचे कितना आया 4। तो यहाँ पे मेरा ये आंसर हो जाएगा। ठीक है, बात करते हैं इसके फोर्थ पार्ट की। 7 की पावर 1/2 इंटू में 8 की पावर 1/2। इस बार बेस सेम नहीं है लेकिन पावर सेम है, पावर सेम है तो दोनों को इकट्ठा करके लिख देंगे, यानी दोनों की पावर सेम ही है तो दोनों की मैंने इकट्ठा करके पावर क्या लगा दी 1/2। 7 8 ज़ा 56, इसकी पावर 1/2। ठीक, 56 की हम फैक्टर करेंगे, इसमें डिवाइड दिया 28, 2 का डिवाइड दिया 14, डिवाइड दिया 7, डिवाइड दिया 1, ठीक है। तो देखो इन दोनों का तो पेयर बन गया 2 2 का, बट 2 7 का नहीं बन पाया। जिसका पेयर बन जाता है तो वो देखो इसको हम कैसे लिख देंगे, 2 की पावर 2, बट ना इसका बन पाया ना इसका बन पाया, इन दोनों का नहीं बन पाया, तो 2 इंटू 7 ये रहेंगे अंदर ऐसे एज it easy, ठीक है। इस 1/2 का मतलब होता है अंडर रूट, क्या होता है, अंडर रूट। तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, अंडर रूट 2 की पावर 2, 2 इंटू 7, तो 2 के ऊपर तो स्क्वायर है, 2 अपने ऊपर से रूट कटवा के बाहर आ जाएगा, बाकी ना इसके ऊपर स्क्वायर है ना इसके ऊपर स्क्वायर है, तो ये दोनों रहेंगे अंदर, 2 7 ज़ा 14। तो यहाँ पर मेरा आंसर ये कंप्लीट होता है, ठीक है। और इसी के साथ मेरी एक्सरसाइज 1.6 यहाँ पे कंप्लीट होती है। उम्मीद करता हूँ आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, bye bye, thank you.